तो चलिए आगे बढ़ते हैं Chemistry की अगली लेसन की तरफ, जिसका नाम है Atomic Structure. आपने नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में यह देखा था कि सारे सब्सटेंसेस atom से बने होते हैं। ये जो पोस्टुलेट है ये Dalton's atomic theory कहा जाता है, और Dalton's atomic theory के हिसाब से ये जो एटम्स हैं, जो सारे सब्सटेंसेस के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, वो इनडिविजिबल, जिसका मतलब है कि उनको और तोड़ा नहीं जा सकता। बट लेटर डिस्कवरी से ये साबित हो गया कि ये स्टेटमेंट गलत है। एटम्स खुद छो-, और छोटी चीजों से बने हैं जिनको sub atomic particles कहा जाता है, और इस लेसन में हम यही देखेंगे कि ये sub atomic particles की प्रॉपर्टीज क्या है, वो कैसे डिस्कवर हुए और उसकी वजह से सब्सटेंसेस में क्या प्रॉपर्टीज दिखते हैं। हमने, हमने ऑलरेडी, अ, अ, Chemistry के लेसन की शुरुआत में ये देखा था कि कुकिंग करते हुए जब हम गैस का फ्लेम जला रहे थे कि एक पर्टिकुलर कलर आ रहा था। इस लेसन में हम ये भी देखेंगे कि इस कलर की वजह क्या है, उसका Atomic Structure से क्या लेना देना है। तो अब हम एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसकी वजह से एटम्स के कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स डिस्कवर हुए। इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है cathode ray discharge tube. चलिए देखते हैं ये इसका कंस्ट्रक्शन कैसा है। Cathode ray discharge tube is a simple glass tube. इस ग्लास ट्यूब की दोनों तरफ मेटल इलेक्ट्रोड्स हैं और ये दोनों मेटल इलेक्ट्रोड्स एक बैटरी से कनेक्टेड हैं। इस बैटरी से हम इन मेटल इलेक्ट्रोड्स के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज अप्लाई कर सकते हैं। इस gas tube से एक छोटा सा वैक्यूम पंप कनेक्टेड है जिससे हम उसके अंदर की गैस का प्रेशर रेगुलेट कर सकते हैं। तो आपने cathode ray discharge tube का जनरल कंस्ट्रक्शन देख लिया। इस ट्यूब से जो पहला पार्टिकल डिस्कवर हुआ जो atom का कॉन्स्टिट्यूएंट है वो था Electron. Electron की डिस्कवरी के लिए हावेवर इस cathode ray tube में तीन मॉडिफिकेशन लाए गए। पहला मॉडिफिकेशन ये था कि ये जो ट्यूब है उसको कंप्लीटली इवैक्यूएट किया गया by using the vacuum pump. Evacuation से मेरा मतलब है कि उसके अंदर बिल्कुल एक भी गैस पार्टिकल बचा नहीं था, वैक्यूम पंप से सब कुछ निकाल दिया गया। दूसरा मॉडिफिकेशन ये था कि जो पॉजिटिव मेटल प्लेट है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है, जो एनोड है, उसको परफोरेट किया गया, उसमें छोटे होल्स लाए गए। इसकी वजह हम लेटर देखेंगे। और जो तीसरा मॉडिफिकेशन ये था वो ये था कि एनोड के पीछे एक जिंक सल्फाइड का स्क्रीन प्लेस किया गया। इस जिंक सल्फाइड स्क्रीन का काम यह था कि जब भी उस पर कोई चार्ज्ड पार्टिकल लग जाता है वो ग्लो करता है। लेट अस नाउ सी कि इन मॉडिफिकेशंस के बाद में Electron कैसे डिस्कवर हुआ।
तो इस modified cathode ray discharge tube से electron की डिस्कवरी कैसे हुई ये हम देखते हैं। इस Experiment की शुरुआत होती है by applying a high voltage across the two electrodes. इस हाई वोल्टेज के एप्लीकेशन पे हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि जिंक सल्फाइड स्क्रीन ग्लो कर जाता है। इसका एक ही कंक्लूजन हो सकता है और वो कंक्लूजन ये है कि कैथोड से कुछ तो चार्ज्ड पार्टिकल निकल रहा है जो एनोड के होल से जा रहा है और zinc sulphide particle, zinc sulphide screen को हिट कर रहा है। तो कंफर्म कि ये इंडीड चार्ज पार्टिकल है, हम इलेक्ट्रिक या magnetic field जब लगा के देखते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो चार्ज सिंटिलेशन का पोजीशन है वो डिफ्लेक्ट हो जाता है। ये कंफर्म करता है कि ये इंडीड चार्ज पार्टिकल्स हैं। अब ये नेगेटिवली चार्ज है या पॉजिटिवली चार्ज है ये डिटरमिन करने के लिए हम electric field लगाते हैं across the discharge tube. Electric field का मतलब है कि पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेट लगा, नेगेटिवली चार्ज प्लेट्स लगाता हूं मैं, तो हम ये ऑब्जर्व करते हैं ये सिंटिलेशन उस पॉजिटिव प्लेट की तरफ डिफ्लेक्ट होता है। इसका मतलब जो भी रे जा रहा है उस एनो, जो पहले स्ट्रेट लाइन में जा रहा था वो नाउ डिफ्लेक्ट हो रहा है पॉजिटिव प्लेट की तरफ, जो तभी हो सकता है अगर ये रे नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल से बना है। तो ये कंफर्म करता है कि कैथोड से कुछ तो negatively continuous stream of negatively charged particles आ रहा है जो जिंक सल्फाइड स्क्रीन में सिंटिलेशंस प्रोड्यूस कर रहा है, और इन्हीं पार्टिकल्स को हम इलेक्ट्रॉन्स बुलाते हैं। और ये जो रेज निकल रहे हैं क्योंकि वो कैथोड से निकल रहे हैं उसको हम cathode rays बुलाते हैं। तो अब हमने ये तो एस्टैब्लिश कर लिया कि हर atom में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स की दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज होती है, एक उसका मास और दूसरा उसका चार्ज। और इन दोनों प्रॉपर्टीज से रिलेटेड एक क्वांटिटी जो charge to mass ratio है वो सबसे पहले डिस्कवर हुआ by a scientist called J J Thomson. J J Thomson को इस डिस्कवरी के लिए नोबेल प्राइज भी मिला। लेट अस नाउ सी कि J.J thompson ने ऐसा क्या किया जिसकी वजह से उनको ये वैल्यू मिली। सो, uh, हमने ये देखा कि जब कोई भी इलेक्ट्रिक या magnetic field हम नहीं लगाते तो ये जो cathode ray tube है, स्ट्रेट cathode rays है, स्ट्रेट लाइन में जाती है और वो वो जो ग्लो है वो जिंक सल्फाइड स्क्रीन की सेंटर पे होता है। अगर हम electric field लगाएं तो क्लियरली एक deflection होता है towards the positive plate of the electric field, वो कुछ तो deflection होगा। ये deflection किस चीज पे डिपेंड करेगा? Electron की मास पे डिपेंड करेगा, कितना भारी है Electron, Electron की चार्ज पे भी डिपेंड करेगा, ज्यादा चार्ज है तो हो सकता है ज्यादा deflection हो, और इस चीज पे भी डिपेंड करेगा कि मेरी electric field की स्ट्रेंथ क्या है। सिमिलरली मैं जब magnetic field लगाता हूं तो भी एक deflection होगा, बट वो उल्टे डायरेक्शन में होगा, राइट। और magnetic field की वजह से भी जो deflection है वो इन्हीं तीन चीजों पे डिपेंड करेगा, mass of the electron, charge of the electron और कितनी स्ट्रेंथ की मैं magnetic field लगा रहा हूं। क्योंकि मैग्नेटिक और electric field का जो इफेक्ट है वो उल्टा है, हम ऐसी वैल्यूज चुन सकते हैं electric field और magnetic field की जिससे electric field जो ऊपर की तरफ deflection प्रोड्यूस कर सक, करता है वो कैंसिल हो सकता है बाई उल्टे डायरेक्शन में magnetic field जो deflection प्रोड्यूस कर सकता है। इसकी वजह से नेट deflection जीरो हो सकता है by carefully selecting the value of electric and magnetic field, और ये ग्लो जो है अभी भी सेंटर पे ही आ सकता है। J.J thompson ने इसी प्रिंसिपल का फायदा उठाया। उन्होंने ऐसी प्रिसाइज वैल्यूज ली इलेक्ट्रिक और magnetic field की जिससे नेट deflection जीरो था। ये जब हम करते हैं, फिजिक्स के कुछ कॉन्सेप्ट जो electric field के deflection और magnetic field के deflection से रिलेट करते हैं मास और चार्ज को, उससे हम charge to mass ratio निकाल सकते हैं। हम उनके डिटेल्स में नहीं जाएंगे क्योंकि आपने अब तक पढ़ा नहीं है electric field और magnetic field के बारे में, बट वो जब हम कैलकुलेट करते हैं, जो charge to mass ratio है जिसको हम ई बाई एम रेशियो बुलाते हैं, वो इलेक्ट्रॉन्स के लिए निकल आता है 1.76 टाइम्स 10 टू द पावर 11 कूलम्स पर किलोग्राम। तो अब हमने ये तो देख लिया कि इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं कैथोड से, रेज बनाते हैं और एनोड के सेंटर से पास करके जिंक सल्फाइड स्क्रीन में ग्लो प्रोड्यूस करते हैं। अब हम दो मॉडिफिक-, दो और मॉडिफिकेशन करके देखते हैं। सबसे पहले इंस्टेड ऑफ वैक्यूम अगर हम लो प्रेशर गैस रखें तो क्या होता है। हमने ये ऑब्जर्व किया कि गैस को जब लो प्रेशर में रखा जाता है तो भी सिमिलर ऑब्जर्वेशंस होते हैं। लो प्रेशर में रखने का कारण ये है कि अगर हम हाई प्रेशर रखें तो बहुत गैस हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन्स टकरा जाएंगे उस गैस मॉलिक्यूल से और आगे नहीं जा पाएंगे, इसलिए हम लो प्रेशर में रखते हैं। और हम चाहे कोई भी गैस से भर दें इस cathode ray tube को, the observations are exactly the same. इसका मतलब ये है कि गैस पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करता है इस, अ, इन पार्टिकल्स की property, it is independent of the gas in the tube. Second, हम मेटल प्लेट को चेंज कर दें, जो मेटल पहले है किसी और मेटल से रिप्लेस कर दें तो क्या होता है, तभी भी एग्जैक्टली सिमिलर ऑब्जर्वेशंस पाए जाते हैं। तो इन दोनों चेंजेस से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ये जो cathode ray experiment के ऑब्जर्वेशंस है और कैथोड रेज की जो प्रॉपर्टीज है, ना मेटल पे डिपेंड करता है ना गैस पे डिपेंड करता है, वो यूनिवर्सल है, जिसका मतलब सारी चीजें इन cathode ray पार्टिकल्स या electron से बनी हुई हैं।